Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे डिस्प्लेसमेंट वैल्यू की SUPPOSITORIES के अंदर। तो SUPPOSITORIES का जब मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है, उसकी प्रिपरेशंस की जाती है, तो उस वक्त ज़रूरी होता है डिस्प्लेसमेंट वैल्यू को अच्छे से कैलकुलेट करना। तो डिस्प्लेसमेंट वैल्यू क्या है, उसको किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है और उसका जो कॉन्सेप्ट है पूरा वो हम समझेंगे काफ़ी इजी लैंग्वेज के अंदर। और उसके अंदर हम ये प्यासा कौवा वाली जो स्टोरी जो आपको याद होगी उसका भी एग्जाम्पल लेकर आपका कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर करेंगे और सीखेंगे किस तरह से कैलकुलेट की जाती है ये डिस्प्लेसमेंट वैल्यू। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो यहाँ पे हमने सीखा था कि SUPPOSITORIES के बारे में कि SUPPOSITORIES जो है वो हम कहते हैं कि सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म है और उसको स्पेशली जो है वो बनाया जाता है हमारे जो बॉडी ओरिफिसेस होते हैं उसके अंदर इंसर्ट करने के लिए, कि जैसे कि रेक्टल कैविटी है, वजाइना, यूरेथ्रल कैविटी, और वहाँ पे जो है वो बॉडी टेम्परेचर पे मेल्ट हो जाते हैं और रिलीज़ करते हैं मेडिकेशन की। जैसे कि आपने पैरासीटामोल का suppository यूज़ किया होगा तो वो अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देगा और फीवर को रिड्यूस करवाएगा कि जब आप उसको यूज़ करते हैं और अपने साइड पे, मतलब कि आपने एनल suppository यूज़ की थी पैरासीटामोल की, तो वो रेक्टल कैविटी के अंदर बॉडी टेम्परेचर पे मेल्ट होगा, पैरासीटामोल रिलीज़ करेगा और अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देकर फीवर को रिड्यूस करेगा। उसी तरह से आपने डाइक्लोफेनेक की समझो कि एनल suppository यूज़ किया तो वो डाइक्लोफेनेक ड्रग को रेक्टम कैविटी के अंदर रिलीज़ करवाएगा और वहाँ पे अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देकर पेन किलर के तौर पे काम करेगा। तो वो लोकल एक्शंस भी देते हैं, सिस्टमिक एक्शंस भी देते हैं पर्टिकुलर साइट्स के ऊपर। तो SUPPOSITORIES के हमने टाइप्स सीखे थे कि रेक्टल suppository आती है, vaginal, urethral, nasal and ear cones वगैरह। फिर हमने समझा कि suppository के जो बेस होते हैं उसका भी सिलेक्शन ज़रूरी है कि प्रॉपर ऐसे बेस हमें यूज़ करने चाहिए कि जो बॉडी टेम्परेचर जो होता है वहाँ पे या फिर उससे कम टेम्परेचर पे आसानी से मेल्ट हो जाए और अपने अंदर रहा मेडिकेशन को जो है वो रिलीज़ करे। फिर उसके सभी क्लासिफिकेशन के बारे में समझा कि ओलिएजिनस होता है, एक्वियस होता है, इमल्सिफाइंग बेस होते हैं, उनके ये सब एग्जाम्पल हमने सीखे। मैन्युफैक्चरिंग टेक्निक्स भी समझा और जाना कि प्रिपरेशंस टोटल चार अलग-अलग तरीकों से बनाया जाता है। एक होता है हैंड मोल्डिंग का, compression moulding, pour moulding and automatic moulding machines भी यूज़ किए जाते हैं।
तो अब बात आती है डिस्प्लेसमेंट वैल्यू की। तो सबसे पहले उसकी डेफिनेशन आप समझिए। तो displacement value can be define as a volume of drug that displace one gram of suppository base, या फिर जो बेस की जो अमाउंट है वो डिस्प्लेस करता है ड्रग। तो ड्रग क्या करता है कि अपना जो वॉल्यूम होता है उतनी जो सामने आपका जो बेस है उसको करता है डिस्प्लेस। कि आप जो इस तरह से चाइना डिश के अंदर जो बेस वगैरह को मेल्ट करते हैं, कि जो भी आपने बेस यूज़ किया कि लाइक आपने कोकोआ बटर जो है वो यूज़ किया, तो कोकोआ बटर को आप क्या करेंगे, मेल्ट करेंगे और उसके अंदर मिक्स करेंगे आपकी ड्रग। तो जब आप ड्रग को इसके अंदर मिक्स करते हैं तो ड्रग क्या करेगा, अपना जो वॉल्यूम होगा, कि ड्रग का जो वॉल्यूम होगा उतना वेट जो है वो डिस्प्लेस करेगा कोकोआ बटर का। तो यही कॉन्सेप्ट है डिस्प्लेसमेंट वैल्यू के अंदर कि जब आप बेस को, बेस के अंदर ड्रग को ऐड करते तो ड्रग अपना वॉल्यूम जितना जो वेट है वो डिस्प्लेस करती है SUPPOSITORY BASE का। तो इसी को कहते हैं displacement value. So whenever we add the drug और other excipient to the base, the drug occupies some of the space and displace the certain quantity of the base. कि जैसे हमें पता है कि SUPPOSITORY बनाने के लिए दो इंग्रेडिएंट्स मेन होते हैं, एक होता है आपका ड्रग और दूसरा जो है वो आपका बेस। बट सबसे पहले आप क्या करते हैं, बेस लेते हैं और बेस को इस तरह से मेल्ट कर लेते हैं और उसके बाद उसके अंदर मिक्स करते हैं ये ड्रग। तो जब ड्रग आप बेस के अंदर मिक्सअप करते हैं तो उस वक्त ये जो ड्रग है वो अपने वॉल्यूम जितना, कि जो ड्रग का जो वॉल्यूम होगा उतना अमाउंट ये बेस का क्या करेगी, डिस्प्लेस करेंगे, मतलब कि रिप्लेस करेगी उसको, या फिर वो स्पेस को जो क्या करेगा वो ऑक्यूपाई करेगा, जिसके कारण जो बेस जो है वो ऊपर की ओर आ सकता है। कि तो उसी के एग्जाम्पल के लिए ये स्टोरी को आप याद करिए कि जो प्यासा कौवा वाली जो स्टोरी थी वो आप यहाँ पे खास से अच्छे से याद करिए कि क्या हुआ था कि एक जो कौवा था उसको प्यास लगती है तो वो देखता है कि ये गड़े के अंदर पानी तो भरा हुआ है, बट ये देखो पानी काफ़ी नीचे तक है, तो कौवा जो है वो वहाँ तक पहुँच नहीं पाता और पानी पीने में असफल रहता है। तो फिर क्या करता है, वो आसपास देखता है और कुछ सोचता है। फिर उसने क्या देखे कि ये कंकर वगैरह देखे और ये कंकर को फिर वो लाके ये गड्ढे के अंदर जो है वो डालता है। तो जैसे जैसे वो अमाउंट इंक्रीज करता है ये कंकर की, तो ये जो पानी का जो वॉल्यूम है वो आप देखो ऊपर की ओर आता है। तो फिर क्या करता है, ये जो कौवा जैसे पानी ऊपर की ओर आता है तो पानी पी लेता है और वहाँ से चला जाता है।
तो यहाँ पे तो ये कहानी जो है वो ख़त्म हो गई, बट यही से हमारा कॉन्सेप्ट जो है वो शुरू होता है कि कौवा प्यासा था, गड़े में पानी कम था, कौवा लाया कंकड़, गड़े में डाले कंकड़, फिर पानी ऊपर आया, कौवा ने पानी पिया और ये कहानी ख़त्म हुई। बट यहाँ से ही जो कॉन्सेप्ट है वो शुरू होता है। तो कॉन्सेप्ट ये है कि यहाँ पे जो पानी है वो है लिक्विड है, पानी जो है वो एक टाइप का लिक्विड है। जब ये लिक्विड के अंदर कोई हम सॉलिड सब्सटेंस को ऐड करते हैं तो ये सॉलिड सब्सटेंस जो है वो अपने वॉल्यूम जितना, सॉलिड सब्सटेंस का जितना भी वॉल्यूम होता है वो वॉल्यूम जितना ये लिक्विड है उसको डिस्प्लेस करता है, जिसके कारण ये लिक्विड जो है वो ऊपर की ओर जो है वो आता है। मतलब कि उसकी जो क्वांटिटी है वो तो चेंज नहीं होती, बट उसका जो वॉल्यूम है वो डिस्प्लेस करता है ये सॉलिड, जिसके कारण ये जो वॉल्यूम जो है वो ऊपर की ओर बढ़ता है। तो शुरुआत में जो समझो कि पॉइंट ए पे था, तो फिर ये पॉइंट ए से पानी जो है वो कि ये पॉइंट ए तक था, तो वहाँ से ये पॉइंट बी तक जो है वो पहुँचता है, because नीचे ये बहुत सारे ये कंकड़ डाले हुए हैं और ये कंकड़ के कारण पानी जो है वो ऊपर की ओर आया, because ये कंकड़ जो थे उन्होंने अपने वॉल्यूम जितना पानी को डिस्प्लेस किया। कि यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट किसका हुआ, स्पेस किसकी ऑक्यूपाई हुई, तो पानी की हुई, क्योंकि पानी का जो स्पेस था वो किसने ऑक्यूपाई किया, तो ये जो सॉलिड पार्टिकल्स थे कंकड़ के उन्होंने वो वॉल्यूम को ऑक्यूपाई किया, जिसके कारण ये वॉल्यूम जो है वो ऊपर की ओर बढ़ता है और आसानी से ये कौवा फिर पानी पी लेता है। तो यही कॉन्सेप्ट यहाँ हमारे suppository के प्रिपरेशंस के अंदर है कि जब आप suppository बनाते हैं तो आप क्या करते हैं कि सबसे पहले जो है वो चाइना डिश लेते हैं और ये चाइना डिश के अंदर रहा कि आपके जो बेस के जो पार्टिकल्स थे उसको जो है आप क्या करते हैं, मेल्ट करते हैं। तो इसको मेल्ट करने के बाद आपको चाइना डिश के अंदर कम्प्लीटली जो है वो लिक्विड फॉर्म्स के अंदर मिल जाता है। तो आपका जो बेस है समझो कि यहाँ तक है कि यहाँ तक है आपका ये बेस, और ये बेस हो चुका है अच्छे से मेल्ट। तो यहाँ पे मैं कलर कर लेता हूँ तो आपको काफ़ी आसानी से समझ आएगा। तो पहले यहाँ तक जो है वो बेस फील हो चुका है और पहले जो थे उसके ये पार्टिकल्स के, ये बेस के जो पार्टिकल्स थे येलो कलर के, और ये बेस के जो पार्टिकल थे वो जब आपने अच्छे से हीट किया तो वो हो गए मेल्ट। अब क्या होता है, अब ये मेल्टेड मास के अंदर आप क्या करते हैं, ड्रग जो है वो ऐड करते हैं। तो ड्रग आप उसके अंदर जो है वो ऐड करते हैं। तो ड्रग के पार्टिकल्स क्या है, सॉलिड है, और आपका जो बेस है वो है लिक्विड। तो जैसे ये कौवे वाली कहानी है कि कौवे वाली कहानी में क्या था, पानी जो था वो लिक्विड था तो वो हो गया हमारा बेस, और ये जो कंकड़ थे वो समझ लो कि ये हमारे ड्रग कंकड़ का काम करते थे। जब आप ये बेस के अंदर ड्रग डालेंगे तो ड्रग के जो पार्टिकल्स की जो ये बेस के अंदर इनसॉल्यूबल है तो वो ये बेस के अंदर वॉल्यूम जो है वो ऑक्यूपाई करेंगे, जिसके कारण क्या होगा रिजल्टिंग कि जब आप इसके अंदर ड्रग के पार्टिकल्स ऐड कर देंगे कि समझो कि ये जो पार्टिकल है वो मैं कि ये पार्टिकल समझो कि इस तरह से हम लिख रहे, ड्रॉ कर रहे हैं, वो ड्रग के पार्टिकल्स है। तो ये ड्रग के पार्टिकल्स ऐड करने से ये वॉल्यूम जो है वो ऊपर की ओर जो है वो जा सकता है। तो इनिशियल लाइन तो आप देख सकते हैं कि ये जो येलो कलर का लाइन कि ये इनिशियल लाइन थी कि जितना पहले वाला वॉल्यूम था बेस का मेल्ट होने के बाद, और जब ये बेस के अंदर हम डालते हैं ये कंकड़ तो ये वॉल्यूम ऐसा ऊपर की ओर जो है वो जा सकता है। अब समझो कि आप प्रॉपर वे करके जब इंग्रेडिएंट्स लेते हैं तो जब ये मास आप यहाँ पे suppository मोल्ड के अंदर पोर करोगे तो ओवरफ्लो होगा, कि जैसे यहाँ पे काफ़ी सारा ओवरफ्लो हुआ है, ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है। एंड उसके कारण क्या होता है कि जब आपको प्रिपरेशंस बनाती है तो ड्रग जो है वो तो आपकी चलो फिक्स है, बट मोल्ड कैपेसिटी तो प्रॉपर रहती है, और ये मोल्ड कैपेसिटी प्रॉपर एक ग्राम की होगी या फिर आपके दो ग्राम की मोल्ड कैपेसिटी है। अब ये मोल्ड कैपेसिटी फिक्स है, बट ये ओवरफ्लो होने के कारण जो वॉल्यूम है वो वेस्टेज होता है, एज वेल एज काफ़ी एक्सेसिव मटेरियल ये बाहर की ओर आपको जमा देखने को मिलता है कि जिसको आपको फिर ट्रिमिंग करना पड़ता है। तो ऐसे प्रॉब्लम्स ना हो इसलिए पहले से ही हम डिस्प्लेसमेंट वैल्यू कैलकुलेट करके थोड़ा कम अमाउंट में बेस जो है वो डालते हैं कि जिससे ये प्रॉब्लम जो है वो ना आए। तो यहाँ पे अब ये कॉन्सेप्ट हो गया कि इसका आप स्क्रीनशॉट जो है वो ले सकते हैं कि जिससे आपको जो है ये कॉन्सेप्ट पता चले। तो अब समझिए उसका एक्सप्लेनेशन। तो same as the story of the crow, whenever we add the drug base is displaced and if drug is more it will be overflow the mould. कि समझो कि ड्रग आप ज़्यादा ऐड करते हैं तो उसके कारण क्या होगा कि ड्रग का जो भी वॉल्यूम है वो डिस्प्लेस करेगा बेस को, जिसके कारण इस तरह से ये ओवरफ्लो जो है वो हो सकता है। कि मोल्ड जो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मोल्ड काफ़ी ओवरफ्लो हो चुका है, ऐसे प्रॉब्लम्स आ सकते हैं।
So to avoid this we can take less amount of base after calculate the displacement value and prepare the suppositories. तो अगर समझे कि पहले से ही हम थोड़ा कम अमाउंट में बेस ले लेंगे तो जब हम ड्रग उसके अंदर डालेंगे तो वॉल्यूम जो है वो प्रॉपर सेट हो जाएगा। कि जैसे इस तरह से समझिए, तीन में यहाँ पे एक एग्जांपल देता हूँ कि ये ए वाला आपका मोल्ड चाइना डिश है, ये बी वाली चाइना डिश है आपके पास, और ये तीसरा वाला चाइना डिश है। तो एक चाइना डिश जो है उसके अंदर हम देखेंगे कि आपने बिना किसी कैलकुलेशन के डायरेक्टली ड्रग एंड बेस दोनों को ले लिए, तो समझो कि ड्रग एंड बेस को मेल्ट करने के बाद यहाँ तक पॉइंट आता था ए। जब आप उसके अंदर, चलो मैं पॉइंट यहाँ पे एक्स लिख लेता हूँ कि यहाँ एक्स पॉइंट की जगह पे ड्रग प्लस बेस दोनों जो है वो यहाँ पे ऐड है। अब जैसे ही मेल्ट होता है तो प्रॉपर ऊपर की ओर जो है वो आ जाएगा और एक्स से वैल्यू आ जाएगी वाई तक, क्योंकि ये जो यहाँ पे ड्रग थी कि आपका ड्रग प्लस बेस है यहाँ पे, प्रॉपर मेल्ट होने के बाद ये वॉल्यूम जो है वो ऊपर की ओर आ रहा है कि यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट वैल्यू जो है वो कैलकुलेट नहीं की गई, नॉट कैलकुलेटेड। बट जब डिस्प्लेसमेंट वैल्यू को आप कैलकुलेट करते हैं और पहले से ही कम बेस लेंगे तो आप क्या करोगे कि बेस जो है वो आप यहाँ तक लिया था और जब ड्रग ऐड करते तो ये एक्स वाले पॉइंट के ऊपर आ जाती है। तो जब पहले से ही आप बेस थोड़ा कम लेते हैं और जब उसके अंदर ड्रग ऐड करते हैं तो ऑटोमेटिकली जो वॉल्यूम है वो प्रॉपर ऑक्यूपाई रहेगा। कि पहले वॉल्यूम क्या था, एक्स वाले पॉइंट पे था, जब आपने ड्रग ऐड कर दी तो एक्स से वाई तक चला जाता है ये, कि जो वॉल्यूम काफ़ी ऊपर चला जाता है। तो जब ऐसा होता है तो मोल्ड ओवरफ्लो हो जाते हैं। बट पहले से ही आप कम अमाउंट के अंदर जब बेस लेते हैं तो समझो कि आपने यहाँ तक ही बेस लिया था कि जो ऑल डिस्प्लेसमेंट वैल्यू कैलकुलेट करने के बाद आप कम अमाउंट में बेस लेते हैं और फिर जब उसके अंदर ड्रग ऐड करते हैं तो एग्जैक्टली ये एक्स वाले पॉइंट तक जो है वो मेल्टेड मास आ जाता है। मतलब कि जो मास का जो वॉल्यूम है वो प्रॉपर रहेगा कि जब आप प्रॉपर डिस्प्लेसमेंट वैल्यू को कैलकुलेट करके पहले से ही लेस अमाउंट में बेस ले लेंगे तो उसके कारण ये ओवरफ्लो का जो प्रॉब्लम है वो भी ओवरकम हो जाएगा। और जो समझो कि डोज रिलेटेड प्रॉब्लम होते हैं suppository के, तो वो प्रॉब्लम भी आप जो है वो सॉल्व कर पाएंगे। तो To prepare the required number of suppositories we need to calculate the amount of base require कि कितना बेस चाहिए वो हम कैलकुलेट कर लेंगे कि जिससे ओवरफ्लोज वगैरह का जो प्रॉब्लम है वो क्रिएट ना हो और ना ही कोई डोज रिलेटेड प्रॉब्लम हो। सो, एक और एग्जांपल यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो वाटर जो है वो डिस्प्लेस होता है सीप के द्वारा, कि जैसे ही ये सीप पानी के अंदर एंटर होता है तो वो सीप क्या करता है अपने जो वॉल्यूम जितना जो पानी है उसको डिस्प्लेस करता है। तो we can see this example of sieve in that in water canal and displace the water by sieve and water is overflow when sieve is enter into the water. कि जब ये सीप पानी के अंदर एंटर होती है तो वो अपने वॉल्यूम जितना जो पानी है उसको डिस्प्लेस कर दे, जिसके कारण देखो ये पानी जो है वो ओवरफ्लो होके ये कैनाल में से बाहर आ रहा है। तो सेम हमारे मोल्ड्स के अंदर भी होता है कि जब हम ये बेस के अंदर हमारी ड्रग डालते हैं तो ऐसा प्रॉब्लम ना हो, इसलिए पहले से ही ये समझो कि हम कम अमाउंट में पानी लेते हैं या फिर कम अमाउंट के अंदर बेस लेते हो तो ये प्रॉब्लम्स नहीं होता। कि जैसे आप यहाँ पे देखो कि ये जो पानी है वो सी जो कैनाल के अंदर ये वाले पॉइंट तक है, समझो कि पहले से ही पानी कम डाला हुआ हो तो ये ओवरफ्लो का जो प्रॉब्लम है वो आप सॉल्व कर सकते हैं। तो यही कॉन्सेप्ट हम यूज़ करते हैं SUPPOSITORY BASE के अंदर। तो the mould is commonly use in the suppository base is the commonly use suppository base that is cocoa butter, कि हम कोकोआ बटर जो है वो यूज़ करते हैं या फिर जो थियोब्रोमाइल है, और यहाँ पे जो हम कॉमन इस टाइप के जो ट्रेडिशनल मोल्ड होते हैं उसको यूज़ करते हैं। और ये मोल्ड की जो कैपेसिटीज़ होती है वो यूजुअली फिक्स होती है कि वो एक ग्राम की कैपेसिटी या फिर दो ग्राम की कैपेसिटीज़ वाले जो बेस हुए वो अवेलेबल होते हैं। तो अ मेडिकामेंट हैविंग ए डेंसिटी, कि जो भी ड्रग होती है उसके डेंसिटी होती है, कि डेंसिटी का आपको पता होगा density is equal to mass by volume. तो अब समझ लो वॉल्यूम क्या है, तो volume is equal to mass by density हो जाएगा कि कितना वॉल्यूम ये डिस्प्लेस, डिस्प्लेस करेगा तो अपने mass divided by the density की जो आपकी ड्रग है या फिर जो भी आपका एक्टिव फार्मास्यूटिकल सब्सटेंस है वो कितना वॉल्यूम डिस्प्लेस करेगा, तो वो डिस्प्लेस करेगा अपने मास बाय डेंसिटी जितना। तो ये वाले बीकर के अंदर भी आप देख सकते हैं कि जो शुरुआत में ये जो पानी था वो ये वाले पॉइंट पे था कि जब तक ये जो ऑब्जेक्ट है वो उसके अंदर एंटर नहीं हुआ। जैसे ही ये कम्प्लीटली एंटर हो जाता है उसके अंदर, तो ये क्या करता है अपने वॉल्यूम जितना जो पानी है उसको क्या कर रहा है, डिस्प्लेस, कि जिसके कारण जो पानी जो पहले ए पॉइंट पे था वो वहाँ से ये ऊपर की ओर जो है वो काफ़ी बड़ा है, कि जिसको हम कह सकते हैं पॉइंट बी, कि इनिशियली ये जो यहाँ था उससे उसका जो वॉल्यूम है वो थोड़ा ऊपर की ओर जो है वो बढ़ता है। तो यही है डिस्प्लेसमेंट वैल्यू। मतलब कि सिंपली एक ही कॉन्सेप्ट है कि जब आप किसी भी लिक्विड सब्सटेंस के अंदर की ये जो कोई लिक्विड है और ये लिक्विड के अंदर कोई सॉलिड सब्सटेंस जब ऐड होता है तो वो सॉलिड सब्सटेंस अपने वॉल्यूम जितना जो स्पेस जो है वो ऑक्यूपाई करता है, जिसके कारण वो जो लिक्विड का जो वॉल्यूम है वो ऊपर की ओर बढ़ता है। तो ये जो है वो डिस्प्लेसमेंट वैल्यू है, या फिर इसी को हम कहते हैं displacement by any substance which is solid and when we add it into any type of liquid component. So the density of the medicament will affect the quantity of base required for each suppository and it become necessary to make an allowance for it. So this allowance is called as a displacement value of that drug substance. मतलब कि सभी ड्रग्स के जो हम देखें तो डेंसिटीज़ वगैरह हो अलग-अलग होती है, उनके मास वगैरह अलग-अलग होते हैं, तो सभी अलग-अलग ड्रग्स के डिस्प्लेसमेंट वैल्यूज़ भी अलग-अलग होगी और वो अलग-अलग टाइप का जो वॉल्यूम है वो डिस्प्लेस करेंगे बेस का। तो डिस्प्लेसमेंट वैल्यू की कैलकुलेशन करने की ज़रूरत क्यों है? तो सबसे पहले समझिए कि जो ये मोल्ड होते हैं उनकी कैपेसिटीज़ जो है वो फिक्स होती है, कि चाहे ये एक ग्राम की उसकी कैपेसिटी होगी या फिर दो ग्राम का होगा। तो जैसे हमने प्रीवियस स्टोरीज वगैरह में समझा कि जब किसी सॉलिड सब्सटेंस को लिक्विड के अंदर डाला जाता है तो वो अपना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करवाता है और उसका वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज करता है। So it will be mould proper weight of the suppository after proper filling. So mold will be overflow if you will not calculate the displacement value and will make the suppository with high dose. कि यहाँ पे क्या होगा कि SUPPOSITORIES जो है ये मोल्ड की कैपेसिटी तो फिक्स है, बट जब आप डिस्प्लेसमेंट वैल्यू को बिना कैलकुलेट किए ये जो बेस समझो कि उसके अंदर फिल करवाते हैं तो ये क्या होगा कि ओवरफ्लो होगा मोल्ड, एंड उसके कारण कई बार क्या होगा कि ज़्यादा वॉल्यूम जो है वो फील हो सकता है। Make suppository with high dose की जो ऊपर की ओर काफ़ी सारा मोल्ड रहेगा, सॉरी काफ़ी ऊपर तक ये मटेरियल फील होगा, तो क्या होगा कि ओवरफ्लो के कारण जो SUPPOSITORIES बनेगी उसके वेट के अंदर वेरिएशंस आ सकता है। And if we calculate the displacement value there is no overflow and it and proper dose will be delivered to patient, कि जो प्रॉपर एक्यूरेट डोज वाली जो SUPPOSITORIES जो है वो आप प्रिपेयर कर सकोगे कि अगर आप प्रॉपर डिस्प्लेसमेंट वैल्यूज़ को कैलकुलेट करते हैं।
सो डिस्प्लेसमेंट वैल्यूज़ हम देखते थे कुछ अलग अलग ड्रग्स की, जैसे एलम है तो उसकी डिस्प्लेसमेंट वैल्यू है 1.8, एमिनोफाइलिन की 1.5 है, बोरिक एसिड की आप देख सकते हैं 1.5 है, क्लोरल हाइड्रेट का 1.5 है, cocaine hydrochloride also 1.5, hamamelis dry extract का 1 एंड इचथामॉल जो होता है उसका 1। तो एलम का देखो यहाँ पे 1.8 and aminophylline, boric acid, chloral hydrate, cocaine hydrochloride सभी के 1.5 है। तो ये डिस्प्लेसमेंट वैल्यूज़ एग्जाम्स के अंदर भी पूछी जाती है। फिर दूसरे कुछ एग्जाम्पल देखें तो आयोडोफॉर्म है, उसका डिस्प्लेसमेंट वैल्यू 4 है, फिनोबार्बिटोन का 1, टेनिक एसिड का 1, फिर जिंक ऑक्साइड का 5 जितना है, फिनोल का 1.1, कैस्टर ऑयल का 1 एंड रिसोर्सिनोल की डिस्प्लेसमेंट वैल्यू है 1। तो अब देखते हैं हम इसकी कैलकुलेशन की कैलकुलेशन कैसे की जाती है डिस्प्लेसमेंट वैल्यू की। तो सबसे पहले सबसे पहले आप यहाँ पे जो फॉर्मूला है उसके ऊपर ख़ास ध्यान रखें। तो ये फॉर्मूला में देखो सबसे पहले नेम ऑफ इंग्रेडिएंट्स है टेबल के अंदर कि जिसके अंदर एक बोरिक एसिड है एंड कोकोआ बटर दिया हुआ है। तो बोरिक एसिड जो है हमारे मेडिकेशन से कि जो एंटी इन्फेक्टिव के तौर पे काम करेगी, और जो क्वांटिटी दी है कि 120 मिलीग्राम और कोकोआ बटर 1 ग्राम, मतलब कि ये जो क्वांटिटी है वो सिर्फ एक SUPPOSITORIES के लिए है। कि समझो कि आपको एक suppository बनानी है तो उसके लिए जो 120 मिलीग्राम ड्रग रहेगी वो suppository के अंदर और कोकोआ बटर रहेगा 1 ग्राम जितना। फिर क्वांटिटी टेकन थियोरेटिकली आप समझो कि एक suppository बनानी है तो 120 मिलीग्राम, अब आपको बनानी है टोटल 10 SUPPOSITORIES, तो वॉल्यूम होगा आपका 1200 मिलीग्राम, मतलब कि 1200 मिलीग्राम होगा। इक्विवेलेंट टू हम लिख सकते हैं 1.2 ग्राम। तो ये होगा 1.2 ग्राम जितना आपका ये बोरिक एसिड। तो 10 suppository बनानी है, देखो यहाँ पे लिखा है direction, prepare 10 suppository and dispense it with suitable direction to the patient, की जो पेशेंट के लिए प्रॉपर सूटेबल डायरेक्शंस के साथ हमें उसको जो है वो डिस्पेंस करना है। तो यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट वैल्यू की अब कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, बिकॉज ये तो हो गया कि कोकोआ बटर आप 10 ग्राम लेंगे कि एक suppository के लिए 1 ग्राम, 10 SUPPOSITORIES के लिए 10 ग्राम। तो डिस्प्लेसमेंट वैल्यू कैलकुलेशन करने के बाद आप देखो तो कोकोआ बटर जो है वो 9.2 ग्राम है, जबकि ड्रग तो हमारे फिक्स ही है 1.2 ग्राम ही लेंगे, बट बेस जो है वो कम अमाउंट में हम ले रहे हैं कि जो 10 ग्राम के बजाय हम ले रहे हैं 9.2 ग्राम जितना कोकोआ बटर। तो ये है कि ये जो मोल्ड ओवरफ्लोज वगैरह ना हो, एज वेल एज जो प्रॉपर डोज बना रहे suppositories का कि सभी SUPPOSITORIES के अंदर जो ड्रग है वो प्रॉपर रहे, ऐसा ना हो कि कोई suppository के अंदर ड्रग ज़्यादा हो, किसी के अंदर कम हो, ऐसे प्रॉब्लम ना हो, इसलिए हम ये जो बेस है वो प्रॉपर ले लेंगे after calculation of suppository displacement value of suppository base. तो as we know the displacement value of boric acid is 1.5 की, जैसे हमने प्रीवियस वाला जो टेबल देखा तो उसमें था बोरिक एसिड की जो डिस्प्लेसमेंट वैल्यू 1.5 थी। तो अब हम क्या करते हैं कि 1.5 डिस्प्लेसमेंट वैल्यू थी तो जानेंगे कि कितना अमाउंट जो है वो डिस्प्लेस करेगा। तो 1.2 gram of boric acid will displace amount of base is equal to, तो हम क्या करेंगे कि जो 1.2 ग्राम है suppository हम 1.2 ग्राम है बोरिक एसिड, तो वो कितना और बेस डिस्प्लेस करेगा, तो हम उसको डिवाइड करेंगे बाय इट्स डिस्प्लेसमेंट वैल्यू कि किसी भी ड्रग, तो कोई भी ड्रग कितना बेस डिस्प्लेस करेंगी, तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि ये ड्रग का वॉल्यूम है, सॉरी ड्रग का वेट है कि ड्रग 1.2 ग्राम है और उसकी डिस्प्लेसमेंट वैल्यू है 1.5। तो ये दोनों को जब हम डिवाइड करते तो उससे जो आंसर मिलता है वो रहेगा कि कितना अमाउंट डिस्प्लेस होगा बेस का बाय that particular drug. तो यहाँ पे देखो बोरिक एसिड जो है वो हम ले रहे हैं 1.2 ग्राम, तो 1.2 ग्राम डिवाइडेड बाय 1.5 किया है, मतलब कि 1.2 ग्राम जो है वो हमारा बोरिक एसिड है और ये बोरिक एसिड की डिस्प्लेसमेंट वैल्यू है 1.5। तो उससे जो आंसर मिलता है 0.8 ग्राम। उसका मतलब ये हुआ कि ये जो हमारा बेस है, जो हमारा ड्रग है बोरिक एसिड, वो 0.8 ग्राम जितना बेस जो है वो करेगा डिस्प्लेस। कि जब हम ड्रग और बेस वगैरह को मिक्स करेंगे तो 0.8 ग्राम जितना जो बेस है वो डिस्प्लेस करेगा। उसका मतलब ये हुआ कि जब आप ये चाइना डिश के अंदर ये इस तरह से मिक्सिंग करते हैं कि सबसे पहले आपका मेल्ट हुआ हुआ ये बेस था और उसका समझो कि वॉल्यूम यहाँ तक था कि उसको मैं लिख लेता हूँ कि 10 ग्राम तक आपने ये बेस ले लिया था। अब क्या करता है, जब आप उसके अंदर ये ड्रग के पार्टिकल्स ऐड करते हैं तो ये ड्रग के पार्टिकल्स कुछ वॉल्यूम को डिस्प्लेस करेंगे और ये वॉल्यूम जो है वो ऊपर की ओर आएगा। कितना ऊपर आएगा तो 0.8 ग्राम जितना जो वॉल्यूम है उतना जो है वो ऊपर की ओर आएगा, कि जिससे आप देख सकते हैं कि अब 10.8 जितना है ऊपर की ओर ये जो आ रहा है। तो इस तरह से जो वॉल्यूम है वो ऊपर की ओर आ रहा है और जो ये इनिशियल वॉल्यूम यहाँ येलो तक था और फिर जैसे ही आप ये ड्रग ऐड करते हैं तो ये वॉल्यूम जो है वो ऊपर की ओर जो है वो आ रहा है। तो इतना वॉल्यूम ऊपर की ओर आया तो उसके कारण क्या होगा कि जब ये वाला आप यहाँ पे मोल्ड के अंदर जो है वो ऐड करते हैं तो मोल्ड जो है वो ओवरफ्लो हो सकता है या फिर आपके ये जो चाइना डिश के अंदर जो मटेरियल है वो बाकी रह सकता है, वेस्टेज हो सकता है। तो ऐसा ना हो, इसलिए पहले से ही हम क्या करेंगे, इतना वॉल्यूम जो है वो कम लेंगे आपकी SUPPOSITORY BASE का। तो कॉन्सेप्ट यह है कि 1.2 gram of boric acid will displace 0.8 gram of cocoa butter के 0.8 ग्राम जितना कोकोआ बटर जो है वो डिस्प्लेस करेगा आपका ये drug boric acid. And to avoid the overflow in mould we will take 0.8 gram less cocoa butter. कि जो ओवरफ्लोज वगैरह ना हो उसके लिए हम पहले से ही 0.8 ग्राम जितना कम ले लेंगे कोकोआ बटर, जिससे फाइनल फार्मूला ये होगा कि जो हम 10 ग्राम लेने वाले थे उसके बजाय 0.8 ग्राम जितना कम कर देंगे कोकोआ बटर को, जिससे फाइनल हम लेंगे 9.2 ग्राम जितना cocoa butter. So base we will take in our final formula to prepare the suppository and using the fusing, uh, fusion means pour molding method की ये जो मेथड हम यूज़ करने वाले हैं वो कौन सी है, POUR MOULDING वाली मेथड है। तो इस तरह से डिस्प्लेसमेंट वैल्यू की जो है वो कैलकुलेशन कर सकते हैं आप प्रैक्टिकल्स के दौरान कि जो भी आपकी फार्मूलाज होती है उसके अंदर जो डिस्प्लेसमेंट वैल्यू को कैलकुलेट करने के बाद ही फाइनल ये वाली जो फार्मूला के डिस्प्लेसमेंट वैल्यू कैलकुलेशन के बाद ही आपकी ये फाइनल फार्मूला जो है वो तैयार होती है। एक और एग्जांपल को हम सॉल्व कर दें कि जिसके अंदर हमें डिस्प्लेसमेंट वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए दी गई है कि calculate the displacement value of zinc oxide in Theobroma oil suppositories containing 40% of zinc oxide and prepare in a 1 gram mold. The weight of 8 suppositories 11.74 gram. तो सबसे पहले आप देखो कि कौन सी कौन सी चीज़ हमें यहाँ पे दी गई है। तो सबसे पहले क्या दिया है हमें कि टोटल 8 SUPPOSITORIES का वेट दिया हुआ है। तो 8 SUPPOSITORIES का वेट जो है टोटल हमें दे दिया है 11.74 ग्राम। बट सबसे पहले समझिए कि 8 SUPPOSITORY बनानी है, मोल्ड कैपेसिटी कितना है, 1 ग्राम है। तो एक suppository is equal to 1 gram. तो 8 SUPPOSITORIES के लिए कितना ग्राम होगा, तो 8 into one is equal to 8 gram. तो टोटल 8 SUPPOSITORIES बनाने के लिए हम थियोब्रोमा ऑयल कितना यूज़ कर सकते हैं, तो 8 ग्राम जितना थियोब्रोमा ऑयल हम यूज़ करेंगे।
Weight of eight suppository containing forty percent of zinc oxide. अब जब उसके अंदर जिंक ऑक्साइड 40 परसेंट ऐड कर दिया जाता है तो उसके बाद उसका वेट कितना है तो 11.74 ग्राम। तो ये हो गया उसका प्रैक्टिकल वेट कि प्रैक्टिकली जब आपने suppository बना ली तो उसके बाद वेट उसका कितना है तो 11.74 ग्राम। तो ये 11.74 ग्राम के अंदर 40 परसेंट जिंक ऑक्साइड है एंड 60 परसेंट रहेगा आपका बेस। तो यहाँ पे समझिए कॉन्सेप्ट यही से पूरा ट्विस्ट हो रहा है कि ये जो 11.74 ग्राम है आपका 11.74 ग्राम, तो जिसके अंदर 40 परसेंट कौन है तो जिंक ऑक्साइड है और बाकी का 60 परसेंट कौन है तो आपका बेस। तो अब समझो कि हम 11.74 के 40 परसेंट निकाले और 11.74 के समझो कि 60 परसेंट निकालते हैं तो उससे पता चल जाएगा कि कितने अमाउंट में जिंक ऑक्साइड है और कितने अमाउंट में उसके अंदर भरा हुआ है बेस। तो नेक्स्ट स्टेप हमारा यही है ये फॉर कैलकुलेशन के अंदर कि अब हम क्या करने वाले हैं कि amount of theobroma oil present in eight suppositories, तो ये किया है कि हमने 11.74 था उसका 60 परसेंट निकाला है, तो 60 डिवाइडेड बाय 100 मतलब कि 11.74 इंटू ज़ीरो पॉइंट सिक्स, तो यही किया है हमने 11.74 इंटू ज़ीरो पॉइंट सिक्स, तो जो आंसर मिल रहा है वो है 7.044 ग्राम। अब उसी तरह से उसके 40 परसेंट निकालेंगे तो हमें मिलेगा कि कितने अमाउंट में जिंक ऑक्साइड है। तो amount of zinc oxide present in eight suppositories that is 0.4 into eleven point seven four is equal to four point six nine six. कि जैसे टोटल 40 परसेंट कितना निकालते हैं तो 40 परसेंट निकालना है हमें ड्रग का, तो इस तरह से होगा कि 40 into hundred into eleven point seven five, तो ये हो गया आपका 0.4 इंटू इलेवन पॉइंट सेवन फोर। तो यही हमने किया इस जगह पे और उसका आंसर मिल रहा है 4.696 ग्राम। तो अब हम क्या करेंगे कि amount of Theobroma oil displace by zinc oxide, अब जिंक ऑक्साइड ने कितना थियोब्रोमा ऑयल को डिस्प्लेस किया तो eight minus seven point zero forty four gram की जो थियोरेटिकली जो 8 ग्राम जो था बेस तो आठ ग्राम आपका बेस था, उसमें से point nine seven point zero forty four gram समझे कि हम माइनस कर देंगे तो जो ये आंसर मिला zero point nine six six gram जितना जो बेस है वो डिस्प्लेस किया हमारे ड्रग जिंक ऑक्साइड ने। So now we can calculate the displacement value of zinc oxide D V is equal to A by B की ए की वैल्यू हमने फाइंड आउट कर ली कि जिंक ऑक्साइड की वैल्यू कितनी थी, तो four point six nine six gram था। अमाउंट ऑफ थियोब्रोमाइल कितना डिस्प्लेस हुआ तो zero point nine six six. तो ये दोनों का सब हम जो कि हम डिवाइड करते कि four point six nine six divided by zero point nine double six करेंगे तो आंसर मिलेगा four point nine one. So for practical purpose four point nine one consider as a five and that is a displacement value of zinc oxide. तो फिर से यहाँ पे एक बार कॉन्सेप्ट को समझ लो क्या हुआ कि आपकी जो SUPPOSITORIES के अंदर फोर्टी परसेंट जो है वो जिंक ऑक्साइड है। तो SUPPOSITORIES मान लो कि ये है हंड्रेड परसेंट suppository, उसके अंदर क्या हुआ फोर्टी परसेंट था आपका जिंक ऑक्साइड और सिक्सटी परसेंट उसके अंदर है आपका ड्रग बेस, that means के कोकोआ बटर। अब यहाँ पे आपने क्या किया, कैलकुलेशन कर लिया कि फोर्टी परसेंट जो कितना निकलता है जिंक ऑक्साइड, तो फोर्टी परसेंट जिंक ऑक्साइड का आपने जो वैल्यू निकाला वो निकला four point six nine six gram जितना जिंक ऑक्साइड प्रेजेंट है आपके SUPPOSITORIES के अंदर। और कोकोआ बटर कितना है तो seven point zero forty four gram. ये जो सिक्सटी परसेंट जो आपने निकाले वो मिला कि आपको कि आपके ड्रग आपके जो SUPPOSITORIES के अंदर seven point zero forty four gram जितना ड्रग है और four point six nine six gram जितना आपका है जिंक ऑक्साइड। और टोटल वेट आपका यहाँ पे ऑलरेडी दिया है कि eleven point seven four gram. तो इसी के आपने forty percent and sixty percent निकाल दिए कि forty percent zinc oxide and sixty percent आपने निकाला ये कोकोआ बटर। अब क्या हो रहा है कि ऑफिशियली तो आपको आठ suppository बनाने के लिए आठ ग्राम जितना कोकोआ बटर यूज़ करना था, जबकि यहाँ पे कोकोआ बटर की वैल्यू कितनी है seven point zero forty four gram, मतलब कि आठ ग्राम से कम जितना वेट ऑब्वियसली हमने लिया, because कुछ जो अमाउंट है वो ये जिंक ऑक्साइड जो है वो ऑक्यूपाई करेगा, इसलिए जो ये आठ ग्राम होना चाहिए उसके बजाय उसकी वैल्यू कितनी है seven point zero forty four gram. तो अब हम वही कर रहे हैं कि कितना अमाउंट जो है वो डिस्प्लेस हुआ थियोब्रोमा ऑयल का जिंक ऑक्साइड के द्वारा, तो वो वैल्यू भी हमें मिली आठ में से जब हम 7.044 ग्राम को माइनस करते हैं तो जो हमें आंसर मिलता है पॉइंट नाइन सिक्स ग्राम जितनी जो हमें वैल्यू मिलती है, उतना डिस्प्लेस करता है हमारा ये जिंक ऑक्साइड कोकोआ बटर के वॉल्यूम को। तो अब जब उसकी डिस्प्लेसमेंट वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है तो क्या करना होगा कि displacement value is equal to A divided by B की ए वैल्यू जो होती है कि जो आठ SUPPOSITORIES के अंदर जो जिंक ऑक्साइड की जो वैल्यू है वो, कि जो ड्रग का प्रॉपर अमाउंट डिवाइडेड बाय उसने कितना जो बेस है वो है डिस्प्लेस किया, वो दोनों का हम समझो कि रेशियो लेंगे तो वो रेशियो रहेगा equal to the displacement value of that particular drug. तो आगे वही होता है कि जब हम ए बाई बी करते हैं तो ए बाई बी की जो वैल्यू की जो ड्रग की अमाउंट 4.696 ये SUPPOSITORIES के अंदर, और ये वाला उसने जो वॉल्यूम डिस्प्लेस किया SUPPOSITORY BASE का, तो ये दोनों का रेशियो हमें मिलता है 4.91। तो ये तो हमें यहाँ पे थियोरेटिकली मिली, बट जब प्रैक्टिकल पर्पज से हम 4.91 को कंसिडर कर सकते हैं as a 5, so zinc oxide की जो डिस्प्लेसमेंट वैल्यू है 5। तो ऐसे ही आप जो इजीली कैलकुलेशन कर सकते हैं SUPPOSITORIES के। तो सबसे पहले जो यहाँ पे कॉन्सेप्ट ये होता है कि आप जो है वो थियोब्रोमा ऑयल की जो एक्चुअल वेट जो है वो आप कंसिडर कर ले कि जो 8 ग्राम जो है वो थियोरेटिकली 8 ग्राम जो हम थियोब्रोमा ऑयल यूज़ करते हैं जिसको कोकोआ बटर कहते हैं। फिर यहाँ पे जो फार्मूला में दिया कि 40% जिंक ऑक्साइड है तो उसका 40% निकाल दो, तो जब ये 40% आप जिंक ऑक्साइड का निकालेंगे और 60% आपका ड्रग का निकाल देंगे, अरे सॉरी बेस का निकाल देंगे, तो आपको दोनों के एक्चुअल कितनी अमाउंट में यूज़ किया वो पता चल जाएगा। और उसके बाद जो 8 ग्राम में से जितना एक्चुअल में बेस यूज़ हुआ प्रैक्टिकली वो आपने निकाला, फिर ए एंड बी का रेशियो निकाला, वो है आपकी डिस्प्लेसमेंट वैल्यू। तो इस तरह से आसानी से डिस्प्लेसमेंट वैल्यूज़ जो है वो कैलकुलेट की जाती है। तो अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही और कुछ कैलकुलेशंस रिलेटेड हम लेक्चर्स आपके लिए बनाएं SUPPOSITORY के डिस्प्लेसमेंट वैल्यू के लिए, तो ज़रूर से आप कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर सकते हैं कि और कुछ लेक्चर्स हम डिज़ाइन करेंगे आपके लिए specially about the calculation of displacement value. तो आपका कॉन्सेप्ट ज़रूर से क्लियर हुआ होगा, तो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स के अंदर आपके वैल्यूएबल सजेशंस जो है वो कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट लेक्चर होगा उसके अंदर हम सीखेंगे ये SUPPOSITORIES को अच्छे से पैक कैसे किया जाता है कि आपने बना ली अच्छे से डिस्प्लेसमेंट वैल्यू वगैरह को कैलकुलेट करते हैं, बट सबसे इम्पोर्टेंट है उसका पैकिंग कि सब आपने अच्छा किया बट समझिए कि पैकिंग में कुछ गड़बड़ हुई तो उसकी आगे क्वालिटी के ऊपर जो है वो क्वेश्चन मार्क लग सकते हैं कि जो है मेन आगे उसकी स्टेबिलिटी के लिए, प्रोटेक्शन के लिए दैट इज़ ए पैकिंग। तो पैकिंग के लिए हम कौन से पैकिंग मटेरियल यूज़ कर सकते हैं, पैकेजिंग मटेरियल्स जो हम कहते हैं, किस तरह से उसको स्टोर कर सकते हैं कि जिससे लॉन्ग टाइम तक SUPPOSITORIES को अच्छे से स्टोर करके रखें। तो ये सब हम सीखेंगे अपकमिंग लेक्चर पार्ट एट के अंदर, कि जिसके अंदर हम डिस्कस करेंगे पैकेजिंग ऑफ अ SUPPOSITORIES. तो thank you for getting this lecture. PHARMAROCKS के लेक्चर नोट्स आपको PHARMAROCKS के ऐप ऊपर मिल जाएंगे। Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस करिए study material, test series, video lectures PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। So good luck and all the best.